पानी से वॉश करने के बाद आपको टैंक को इस तरह से ड्राई कर लेना है। ये देखिए, यहाँ से हॉट एयर आ रहा है और यहाँ से हॉट एयर बाहर आ रहा है और ये टैंक भी हॉट हो जाता है, तो जो भी पानी है इससे बाहर आ जाता है। तो दोस्तों इस टैंक में हमने जो एमसील लगाया था वो अब कम्प्लीटली ड्राई हो गया है, बहुत अच्छे से ड्राई हो गया है और मुझे नहीं लगता है कि इसमें अब कोई भी लीकेज बचा होगा। तो अब टाइम आ गया है इसको चेक करने का फ्यूल डाल करके। और फ्यूल डालने के पहले यहाँ पे हमने जो टैप रिमूव किया था, ये टैप हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। इस एरिया को अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है। इस एरिया में कुछ भी आपका लूज पेंट या डस्ट कुछ भी नहीं होना चाहिए। ये है हमारा न्यू टैप और इसे हम लोग इस तरह से इंस्टॉल कर देंगे बहुत ही प्यार से। और यहाँ पे आपको ध्यान देना है, यहाँ पे आपका पैकिंग होता है, इस पैकिंग को आपको बहुत ही केयरफुली प्यार से इंस्टॉल करना है। अगर पैकिंग नहीं रहेगा तो यहाँ से लीकेज होगा ही होगा। तो यहाँ पे हम लोग इसे लगा लेंगे, दो स्क्रू है, मैं इसे लगा देता हूँ, ये रेडी हो जाएगा टैंक। उसके बाद हम लोग इसे इंस्टॉल करके देखेंगे। तो यहाँ पे ये टैप भी इंस्टॉल हो गया है बहुत ही प्यार से। तो हम लोग इसमें पेट्रोल फिल करेंगे और लीकेज टेस्ट करेंगे कि क्या इसका कंडीशन है। तो लीकेज का प्रॉब्लम यहाँ से था वन टू थ्री और एक छोटा सा फोर, बट यहाँ पे एमसील लगाने के बाद इसमें कोई भी लीकेज नहीं है। और यहाँ पे टैप से लीकेज था, तो टैप न्यू है, तो अब यहाँ से तो कोई लीकेज का चांस नहीं है। प्लस मैंने जो आपको एक बताया, एक पैकिंग टाइप का था, उससे आपको सही से लगाना है, नहीं तो यहाँ से भी लीकेज स्टार्ट हो जाता है। तो सब कुछ परफेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेन यही का प्रॉब्लम था जो कि सॉल्व हो गया है। तो अब हम लोग इसमें सीट लगा देंगे और ये रेडी हो जाएगा। मैं इसको थोड़ी देर और देख लेता हूँ, अगर लीकेज होना होगा तो ये हो जाएगा, आ, अगर नहीं होना होगा तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो मैंने टैंक को बहुत ही अच्छे से चेक कर लिया है दो तीन बार और यहाँ पे कोई भी लीकेज नहीं है। टैंक कम्प्लीटली हेल्दी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अब इससे कोई लीकेज नहीं होने वाला है। इम्पॉर्टेंट होता है अच्छे से चेक करना, नहीं तो आप सीट लगा देंगे तो बाद में फिर चेक करना प्रॉब्लम हो जाता है। और मैंने कनेक्शन भी कर दिया है कार्बोरेटर वाला पाइप। तो अब टाइम आ गया है इसे स्टार्ट करके देखा जाए कि ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। और इंजन पहले से बहुत ही ज़्यादा क्लीन हुआ है और भी क्लीन करना इसे बाकी है। जैसे जैसे यूज़ होगा उसी तरह ये क्लीन होता जाएगा। और बैटरी भी इसमें लग गया है तो अब न्यूट्रल का लाइट जलता है। तो अब इसे स्टार्ट करके देखा जाए। और ये जो कंप्रेशन था, अब कंप्रेशन बहुत अच्छा हो गया है, बहुत हार्ड हो गया है ये किक, आप देख सकते हैं ये कंप्रेशन अब होल्ड कर रहा है। ये देखिए, वाह, इंजन इसका सही है। अभी ये just thirty seven thousand kilometre run हुआ है और इसके ओल्ड ओनर ने मोस्ट प्रोबेबली इसे अच्छे से मेंटेन किया था। ऑयल भी इसमें सही था और थोड़ा बहुत इसमें स्लज मुझे मिला है। तो जब हम लोग इसका क्लच प्लेट चेंज करेंगे उस समय ये सब जो पैनल है उसे भी पेंट कर देंगे और अंदर का जो स्लज है वो भी हम लोग क्लीन करने का कोशिश करेंगे। और अभी ये ऑयल कंज्यूम नहीं कर रहा है, अभी इसमें से स्मोक नहीं आ रहा है, तो इसका इंजन अननेसेसरी खोलने का कोई ज़रूरत नहीं था। और लॉकडाउन का टाइम चल रहा है अभी, तो पार्ट्स भी नहीं मिलेगा। अभी इसका engine next forty fifty thousand kilometre तक कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें होने वाला है। क्लच प्लेट ये सब थोड़ा सा वीक है, वो हम लोग चेंज कर देंगे लॉकडाउन जब खुलेगा तो। तो आइए इसके पैनल्स को हम लोग लगा लेते हैं। तो ये आ गया इसका सीट और यहाँ पे मैंने आ, टेप लगा लिया है, तो अब ये टैंक को नहीं स्पॉइल करेगा फर्दर, ये होल्ड करके रखेगा बहुत अच्छे से। अब ये सीट डायरेक्टली टैंक को टच नहीं कर रहा है, बीच में डबल साइडेड टेप है। इसका एक बोल्ट जुगाड़ वाला था तो मैंने उसको रिमूव किया है, इसके लिए अलग मैंने बोल्ट सर्च किया है।
और दोस्तों, जब कोई पार्ट आप डिस्कार्ड करें तो उसमें जो भी स्क्रू, जो भी नट बोल्ट रहता है उसे आप ओपन कर लीजिए, अगर हेल्दी है तो। रस्टेड नहीं है, थ्रेड सही है तो उसको आप रख लीजिए, क्योंकि कभी ना कभी वो आपको कहीं ना कहीं काम देगा। सपोज़ आप ये एयर फिल्टर बॉक्स आपका टूट गया या डैमेज हो गया, आप इसे न्यू लगा रहे हैं, तो सपोज इसका ये जो स्क्रूज है आपका अच्छा है तो आप इसको रख सकते हैं, फ्यूचर में आपको कहीं पे ज़रूरत पड़ेगा। यहाँ पे इस कार्बोरेटर का ये जो चौक लीवर था ये टूटा हुआ था, डैमेज था, तो मैंने इसे भी रिप्लेस कर लिया है। मेरे पास एक डिफेक्टिव कार्बोरेटर था तो मैंने इसे रिप्लेस कर लिया है। और यहाँ पे मैं चौक केबल अटैच नहीं कर पाया। क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि ये जो चौक केबल है ये अंदर से रस्टेड है, सीज्ड है और ये बाहर आ ही नहीं पा रहा है, तो ये डिफेक्टिव है। तो जब लॉकडाउन खुलेगा तो इस चौक केबल को भी हम लोग को रिप्लेस करना है। बट आप यहाँ से इसे ऑपरेट कर सकेंगे, चौक यहाँ से आप लगा सकेंगे। पहले ये टूट गया था, अब सही है ये। तो यही मैं बोल रहा था कि अगर कोई भी पार्ट आप रिप्लेस करते हैं किसी भी मोटरसाइकिल का, स्कूटर का, कार का, तो उसके जो छोटे-छोटे कंपोनेंट्स होते हैं उसको आप रखिए, वो कभी ना कभी आपको काम देगा। एक आप छोटा सा आप एक बॉक्स रखिए, उसमें इस तरह का सामान सब आप स्टोर करके रखिए, तो आपको इजी होगा। और अगर मैं नहीं रखता ऐसे तो अभी इसे सर्च करने में मार्केट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। होता क्या है कि पूरा कंप्लीट असेंबली आता है, ये छोटा-छोटा कंपोनेंट एक तो आता नहीं है, और आता भी है तो शॉपकीपर ये सब छोटा-मोटा पार्ट रखना नहीं चाहता है। बहुत यूनिक कोई शॉप होगा जहाँ पे ये मिलेगा आपको। तो इससे अच्छा है कि आप स्टॉक में रखिए, कभी कुछ टूटा कहीं पे तो आप उसका यूज कर सकते हैं। और ये कम्प्लीटली आइडेंटिकल था, बहुत ही अच्छा ये लग रहा है। बस इसमें बस केबल अटैच हो जाएगा तो ये बहुत अच्छा काम करेगा। और अभी भी ये काम कर रहा है बहुत अच्छा से। इसका जो साइड पैनल्स है लेफ्ट और राइट दोनों साइड का, आ, इसका लॉक टूटा हुआ है, बट इस पैनल का कलर और स्टिकर अभी भी सही है। जनरली मैरून कलर जो होता है वो डिसकलर हो जाता है, तो इसका कलर अभी भी सही है। लॉक टूटा हुआ है बस थोड़ा सा, ये देखिए सही आ गया ये। और यहाँ पे टूटा हुआ था तो मैंने अंदर से ग्लू लगा लिया है, तो अब ये पता नहीं चल रहा है। फ्यूचर में कभी ये और टूटेगा या फेड करेगा तो हम लोग इसको रिप्लेस कर लेंगे। बट अभी यहाँ पे ये साउंड क्रिएट नहीं कर रहा है तो अभी ये चलेगा।
और इस साइड हमारा लेफ़्ट पैनल लगेगा। और नीचे कमेंट बॉक्स में जाइएगा और मुझे बताइएगा कि यहाँ पे ये सब जो जुगाड़ हमने लगाया है, ये फ्यूज ऐसे ही बेयर था, ये बैटरी ऐसे ही बाहर आ रहा था, ये स्ट्रैप नहीं था, तो सब कुछ को हम लोग अच्छे से असेंबल किए हैं। तो ये जुगाड़ आपको कैसा लग रहा है नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे हमारा इसका दोनों लॉक टूटा हुआ है, यहाँ पर वाला भी और यहाँ पर वाला भी, तो ये सिर्फ आपका लॉक के ही सहारे रहेगा यहाँ पे। और एक बात मैं आप लोगों को बताना भूल गया था, ये जो टैंक के अंदर जो आवाज़ आ रहा था, मैंने बोला था आप लोगों को कि इसके अंदर कुछ है और कुछ गिरता है तो उसे निकाल लेना चाहिए आपको। तो यही एक वाशर और एक स्क्रू इसके अंदर से निकला था और मैंने मैग्नेट के हेल्प से इसे निकाला है। ये देखिए, ये बाहर निकल गया है। तो यही अंदर में था जो कि इरिटेट कर रहा था। अब टैंक कम्प्लीटली क्लीन है। तो दोस्तों यही था यामाहा लिबेरो का अभी तक का रेस्टोरेशन, और पहले से बहुत ही बेटर हो गया है। पहले बहुत चीज़ का टूटा हुआ था और बहुत अगली दिखता था, बट अब एक बेटर लुक इसमें आ गया है, चलाने लायक ये हो गया है। और लॉक सेट ख़राब था, हेडलाइट का विंड स्क्रीन ख़राब था, टेल लाइट टूटा हुआ था, इंजन गंदा था, लीकेज हो रहा था, और बहुत कुछ हमने इसमें सही किया है और अभी बहुत कुछ इसमें करना बाकी है। तो अभी तो इसका पार्ट्स नहीं मिल पाएगा, बट इसमें मुझे सबसे पहले इसका साइलेंसर मफलर बहुत ही गंदे तरह से डैमेज है, तो उसे रिप्लेस करना पड़ेगा। और इसका जो स्विंग आर्म का प्लेट है वो डैमेज है, तो कंप्लीट स्विंग आर्म ही चेंज होगा। बट जो रॉड होता है स्विंग आर्म का वो सही है, तो इसको चलाया जा सकता है, सेफ होता है। स्विंग आर्म पे जो वेट आता है वो कम्प्लीटली नहीं आता है, तो चलाया इसे जा सकता है। जो रॉड है वो सही है, जो प्लेट होता है दोनों रॉड को जोड़ता है उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम है। और चेन स्प्रॉकेट किट भी इसका कम्प्लीटली वियर किया हुआ है और उसे भी रिप्लेस करना पड़ेगा। जब हम लोग स्विंग आर्म रिप्लेस करेंगे उसी समय हो सकेगा तो रिप्लेस कर देंगे, नहीं तो फ्यूचर में रिप्लेस किया जाएगा उसे। और इसके जो रिम्स हैं अभी तो चलेगा 2-3 साल, बट रस्टिंग उसमें भी है बहुत ज़्यादा। वो निकल और क्रोम का जो प्लेटिंग है वो हट चुका है, रस्टिंग स्टार्ट हो गया है। तो कभी मुझे स्क्रैप में अच्छा एलॉय मिलेगा तो मैं डायरेक्ट वही डाल दूंगा। बहुत सारे मोटरसाइकिल यामाहा का जो है उसका सेम आता है इसका ड्रम साइज़, तो वो लग जाएगा। और 18 रिम साइज़ है इसका। और इसमें बहुत सारे कंपोनेंट हैं जो कि कोरोड हो चुके हैं, और जैसे जैसे वो बाहर आएगा तो उसे हम लोग पेंट कर देंगे, अल्युमिनियम एलॉय कंपोनेंट्स, तो उसे पेंट कर देंगे तो एक अच्छा लुक आ जाएगा। और फ्रेम में ज़्यादा रस्टिंग नहीं था तो हमने उसे सिक्योर कर दिया है, अब फ्रेम में रस्टिंग नहीं है। उसके बाद इसके इंडिकेटर्स को मैंने क्लीन किया है, बट ये वो साइन नहीं आ पाया। एक्चुअली इसका जो लेंस है वही डल पड़ चुका है। तो नेक्स्ट टाइम जब हम लोग इसको और मॉडिफाई करेंगे और बेटर बनाएंगे तो ये इंडिकेटर्स हमें चेंज करना पड़ेगा। अभी काम चलाने लायक ठीक है। तो दोस्तों अभी तक यही था, और ये ऐसा नहीं है कि एंड हो गया, इसका फर्दर हम लोग मॉडिफिकेशन करेंगे, इसे हम लोग फर्दर और अच्छा बनाएंगे। मैं धीरे-धीरे इसके पार्ट्स को स्टोर करूँगा। अ, अभी तो लॉकडाउन का टाइम चल रहा है तो अभी तो सही टाइम नहीं है, अभी मिलेगा भी नहीं और बाहर जाना भी सेफ नहीं है। बट थ्री फोर फाइव मंथ्स के बाद फिर से हम लोग इसका और ज़्यादा इसे बेटर करेंगे और ज़्यादा न्यू, अ, इसे बनाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये छोटा सा सीरीज़ आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आपके पास भी ऐसा कोई ओल्ड मोटरसाइकिल है तो एक आपको आइडिया मिला होगा कि हाँ उसे आप कैसे फिर से बेटर बना सकते हैं, ब्यूटीफुल बना सकते हैं। और दोस्तों, अ, मैं जो वीडियोस बनाता हूँ बहुत ही डिटेल में बनाता हूँ, कभी-कभी आपको बोरिंग लग सकता है, बट मेरा ये रहता है कि आपको एक नेचुरल वे में बताना, ताकि जब आप खुद से करें तो आपको सब कुछ सारा डिटेल आपको पता हो, कहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रहा है, कहाँ पे कैसे हो रहा है, सारा कुछ आपको डिटेल पता चले। प्लस अगर सपोज आप अभी रिपेयर नहीं कर रहे हैं कुछ, तो आपको एक इंस्पिरेशन मिले कि हाँ आप भी ये काम कर सकते हैं, कोई बड़ा टफ नहीं है। ऐसा नहीं है कि सर्विस सेंटर वाले ही कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई मैकेनिक ही कर सकता है। आप अगर देखेंगे मेरे दो वीडियोस, तीन वीडियोस, चार वीडियोस, तो आपको एक इंस्पिरेशन ज़रूर मिलेगा कि आप भी उस काम को कर सकते हैं। और वही मेरा मेन मोटिव रहता है, आपको इंस्पायर करना कि आप किसी भी चीज़ को मैकेनिक सर्विस सेंटर पे आप डिपेंडेंट रहते हैं जो, वो खुद से भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि आप उससे बेटर कर सकते हैं। और क्योंकि जहाँ पे ये जो इंजन था, इससे अगर कोई सर्विस सेंटर वाला कोई मैकेनिक अगर क्लीन करेगा तो उतने प्यार से क्लीन नहीं कर पाएगा, बहुत ज़्यादा गंदा था। अ, जब डस्ट और आपका ऑयल लीक होता है तो उसमें डस्ट चिपक जाता है और उसके बाद बहुत हार्ड हो जाता है वो, उसे रिमूव करना बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। बट जब उसे आप अगर रिमूव करेंगे तो बहुत ही प्यार से टाइम दे करके रिमूव करेंगे, तो उतना टाइम उतना प्यार कोई भी सर्विस सेंटर कोई मैकेनिक आपको नहीं देने वाला है। बट वही जब आप अपने मोटरसाइकिल पे, स्कूटर पे, कार पे काम करते हैं तो उसके साथ टाइम और उसके साथ प्यार मिलता है।
जुड़ा रहता है, तो वो एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। प्लस आप जब खुद से ये सब काम करेंगे तो एक आपको कॉन्फिडेंस भी आ जाता है। और एक दो बार अगर आप कोई छोटा-मोटा भी काम कर लेंगे तो उसके बाद धीरे-धीरे आपका नॉलेज बढ़ता चला जाएगा, आप बड़े चीज़ को भी अच्छे से कर लेंगे। और वो जो स्किल होता है, जो नॉलेज होता है, वो तो मैं आप लोगों को देता ही रहता हूँ, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। आपके पास भी कोई अगर इस तरह का ओल्ड मोटरसाइकिल है, स्कूटर है पापा का, चाहे कोई आपके बड़े भैया का, भैया बाहर चले गए जॉब करने के लिए और वो मोटरसाइकिल आपके पास है, तो उसे आप प्रिपेयर कीजिए। ये लॉकडाउन <laughs> सही टाइम है, बहुत मज़ा आएगा। सबसे पहले ओपन कीजिए और उसके बाद जब लॉकडाउन ख़त्म हो जाए तो पार्ट्स लाइए और उसके बाद उसे असेंबल कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। और एक बार अगर आप उस मोटरसाइकिल को रेस्टोर करेंगे तो उसको आप कभी सेल नहीं कर पाएंगे, उससे आपका इमोशनल अटैचमेंट हो जाएगा और आपके दिल के करीब आ जाएगा वो। तो मशीन से प्यार होता है, जब आप उस पर काम करेंगे तो आपको डेफिनेटली उससे प्यार हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक किए, अपने दोस्तों में शेयर किए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।